Hello everyone and welcome to PW OnlyIAS। दोस्तों, आज एक आपके सामने बहुत बड़ी चुनौती का सॉल्यूशन। Prelims में मुश्किल से कितने दिन बचे भाई? आज की डेट अगर आप मान के चलो कि अप्रैल तो अपना पूरा खत्म होने के कगार पर है, मुश्किल से आप ऐसा मान के चलो फिफ्टी फिफ्टी फाइव डेज बचे, और इस टाइम पर आप सब लोग स्पीडली रिवीजन की तरफ पहुंच जाते हो। ये स्पीडली रिवीजन एक ऐसा रिवीजन होता है जो कि वो वाला पार्ट आपके एग्जाम टाइम पर सबसे ज़्यादा आपके साथ रहता है। आपने साल भर क्या पढ़ा है वो पूरा का पूरा डिपेंडेंसी किस पे आता है? इस पचास दिन के रिवीजन। और इधर बीच में बहुत सारे स्टूडेंट्स हमें बार बार मैसेजेस और कॉल्स के थ्रू या फिर मेल्स के थ्रू ये इन्फॉर्म करने की कोशिश कर रहे थे कि ऐसा कुछ भी रिवीजन फ्रेंडली डॉक्यूमेंट्स अगर मिल जाए ना हाथ, तो फिर पूछना ही क्या है, फिर तो हंड्रेड परसेंट श्योरिटी है उनके Prelims क्लियर करने। ये ऐसा वो बोल रहे, अपना नहीं है पार्ट, है ना। तो अगर आप ऐसे ही डाउटफुल सिचुएशन से पड़े यार एक डॉक्यूमेंट ऐसा कुछ मिल जाए ना जिससे Prelims जो है वो हमारा बहुत ईजी हो जाए, बहुत ही आसान हो जाए, ऐसा डॉक्यूमेंट कहाँ से मिल जाए, कहाँ से डाउनलोड कर लूँ, तो वो खोज आपकी आज इस वीडियो के बाद में खत्म हो जानी चाहिए। क्योंकि मैं आपके सामने प्रेजेंट करना चाहता हूँ कुछ ऐसी अनोखी प्रीलिम बूस्टर, मार्क्स बूस्टर की ये सीरीज जिसके अंदर आपके जितने भी ऐसी चाहत है इस Prelims के लिए वो सारी की सारी खत्म हो जाएगी विथ रेस्पेक्ट टू डॉक्यूमेंट्स। आपको डॉक्यूमेंट्स तो डेफिनेटली मिलेगा ही मिलेगा। जैसे कि एक एक करके समझते हैं। सबसे पहले बजट, आपको पता है इकोनॉमी सेक्शन में बजट से क्वेश्चंस आते हैं, तो इंटरिम बजट क्या बहुत छोटा सा डॉक्यूमेंट मिल सकता है क्या, कोई बीस पच्चीस पेज का? ये reports and indices, reports and indices में अभी आप सब लोगों ने अपनी उड़ान किताब पढ़ी होगी, है ना। उड़ान के अंदर में इन्वायरमेंट के अंदर गए होंगे तो इन्वायरमेंट वाला आपका पूरा रिपोर्ट्स मिले होंगे, इंडाइसेस मिले होंगे। इकोनॉमी पढ़ रहे होगे तो इकोनॉमी वाले खूब सारे इंडाइसेस मिले होंगे। लेकिन क्या ये एक जगह कलेक्टेड है जिससे कि हम एक ही बार में पढ़ के उन सभी को कैटेगराइज कर सकें? ये रिपोर्ट्स एंड इंडाइसेस आपको मिल जा रही है। सिमिलरली इसके बाद एक और किताब यहाँ पर देखना आप, इन्वायरमेंट की species and protected areas related. आप सबको पता है biodiversity, national park, wild life sanctuary, tiger reserves, elephant reserves, इन सब पर यूपीएससी एकदम जानबूझ के हर साल इस थीम पर क्वेश्चन पूछती है। तो आपका वो सारा थीम किससे कवर हो सकता है? इस इन्वायरमेंट वाले सीरीज से। हर बार बिल्कुल क्रिस्प एंड कंसाइज मटेरियल्स मिलेंगे आपको। इकोनॉमी में आपको पूरा की टर्मिनोलॉजीज, आपका कॉन्सेप्ट फंडा क्लियर हो, एग्जांपल्स क्लियर हो, तो आपका काफी ज्यादा पोर्शन खत्म हो जाता है, वो आपको यहाँ से मिल जाएगा। पॉलिटी के जितने भी इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं, आर्टिकल्स हैं जिसमें कंफ्यूजन्स होते हैं, उनको टैबुलर फॉर्मेट में कर करके कैसे ईजिली रिजॉल्व कर सकते हैं, यहाँ पे मिलेगा। साइंस एंड टेक किसी तरीके से की टर्मिनोलॉजीज जैसे कि ट्रांसक्रिप्टोम पर क्वेश्चन आया था, वो ट्रांसक्रिप्टोम क्या है पता नहीं है। इसी तरीके से ऐसे जितने भी इंपॉर्टेंट टर्म्स हैं उन सब पर आपको एक बुक मिल जाएगी छोटी पतली सी, जिससे कि आप अपना सारा रिलेशन कर सकते हैं। अगेन आपके मार्क्स बूस्टर सीरीज में इंटरनेशनल रिलेशंस पर ऐसे ही छोटा सा डॉक्यूमेंट आएगा। आपके सीसैट पर एक फॉर्मूला बुक आएगा जो कि आपके लास्ट मिनट रिवीजन, आप जब भी एग्जाम देने जाओ उस दिन भी इस किताब को जरूर से लेके जाना। जो आपके तीन घंटे का गैप मिलता है ना, उस तीन घंटे के गैप में ये किताब कई सारे लोगों का आप समझ लो नैया पार कराने की उम्मीद रखता है, है ना। ऐसे बहुत सारे लोग थे लास्ट ईयर भी इस किताब को, अब तो ये और भी ज़्यादा अपडेट हो गया है, बट लास्ट ईयर भी ऐसे कई सारे बच्चों के मैसेज आए थे कि सर ये वाली किताब ना वो तीन घंटे में मैंने पढ़ी, लेकिन सच बता रहा हूँ उससे कई सारे क्वेश्चंस मेरे सॉल्व भी हो गए। ऐसा नहीं है कि सिर्फ इस किताब से होंगे, उन्होंने प्रैक्टिस किया होगा, लेकिन इस किताब से पढ़ने पर वो कॉन्सेप्ट वापस रिवाइज करने में हेल्प मिल गई होगी, जो कि कहीं इधर उधर बिल्कुल रैंडमली डिस्ट्रीब्यूटेड होता है। तो उन चीज़ों के लिए आप इस किताब को फॉलो कीजिए। ज्योग्राफी मैप्स के थ्रू अगर आप पढ़ना चाहते हैं तो भी एक बहुत ही अच्छा सेक्शन होता है जिसमें मैप्स के थ्रू आप सारे एनसीईआरटीज की समरीज फाइंड आउट कर लेते हैं, वो भी यहाँ पर मिल रहा है। Marks Booster Series में एंशिएंट इंडिया, एंशिएंट इंडिया के पता नहीं कितने सारे फैक्ट्स, मिडिवल इंडिया के पता नहीं कितने सारे फैक्ट्स, मॉडर्न इंडिया के पता नहीं कितने सारे फैक्ट्स, वो सारे फैक्ट्स कंपाइल्ड फॉर्म में जितने भी इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं, जिन थीम्स पर यूपीएससी क्वेश्चंस पूछता है उन थीम्स को हाईलाइट करते हुए उन पर भी इसको रखा गया है। तो मुझे लगता है कि आपके सारे सब्जेक्ट्स इस प्रीलिम बूस्टर्स या सॉरी ये Marks Booster Series के जितने भी बुक ये आपके बुक्स है ना, इससे सब कुछ वाइंड अप हो जाए। और एक बार ये वाइंड अप कर लिया फिर आप ये नहीं कह पाओगे कि सर वो लास्ट टाइम पर रिवीजन नहीं हो पा रहा था, वो मटेरियल नहीं था मेरे पास, मैंने नोट्स नहीं बनाया था, ये नहीं था, वो नहीं था, कुछ नहीं। ये आपके लिए अल्टीमेट सोल्यूशन। अब आपके पास कोई भी एक्सक्यूज नहीं होना चाहिए कि आपका Prelims क्यों नहीं क्लियर हो रहा है। अब एक मुद्दा और बचता है, एक बार देखो अब यहाँ पर वही है, वही सारी चीज़ें लिखी हैं कि भाई देखो लास्ट मिनट में आपको रिवाइज करने के लिए हेल्प आएगा, बहुत सारे टेबल्स और डायग्राम्स दिए हुए हैं, वहाँ से आप बहुत सारी चीज़ें देख सकते हो। अंडरस्टैंडिंग जो भी मेन थीम्स है, इन मेन थीम्स पर हम लोग बात कर रहे हैं जिस पे यूपीएससी हर साल फोकस करती है। फैक्ट्स को समराइज फॉर्म में दिया गया है जो कि सीएसई Prelims के लिए इंपॉर्टेंट है। आप सबको पता है कि यूपीएससी भले ही कितना डिफिकल्ट क्वेश्चन बना ले, भले ही कितने नए काइंड ऑफ क्वेश्चन के ऑप्शन दे दे, लेकिन वो थीम अपना कभी नहीं चेंज करता। तो इसीलिए हमने उन थीम्स को पकड़ के ही इन सभी Prelims के Marks Booster Series को रखा है। ये Marks Booster Series आपके इसी तरीके से काम आएंगे, उन थीम्स को कवर करने में काम आएंगे। तो इसीलिए अल्टीमेट सॉल्यूशन है आप सभी लोगों के। यहाँ पर बस आपसे एक सवाल मैं पूछना चाहता हूँ, इसका आंसर जरा मुझे कॉमेंट सेक्शन में दे देना आप लोग कि क्या इन सभी किताबों पर, इन सभी बुक्स पर क्या आपको एक और सपोर्ट सिस्टम चाहिए क्या? कमेंट सेक्शन में बताना कि इन सभी किताबों में से आपको कौन से बुक का वीडियो सीरीज चाहिए। इसी चैनल पर हम ये वीडियो सीरीज भी स्टार्ट कर देंगे बहुत ही जल्द, जिससे कि आपका रिवीजन और भी स्पीडली हो जाए और भी अच्छे तरीके से हो जाए। अगर इसमें भी कुछ चीज़ें आपको नहीं समझ में आ रही होंगी तो उसको भी हम अच्छे से एक्सप्लेन करके समझा देंगे। तो ऐसा कौन सी किताब है जो आपके लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी है? तो जितने कमेंट्स जिसके जिस किताब के ऊपर रहेंगे हम उसी प्रेफरेंस ऑर्डर में उसको लेके चलेंगे। तो नीचे कमेंट सेक्शन में हमें जरूर से बताएं कि आप ऐसे कौन से मार्क्स बूस्टर की सीरीज को चाहते हैं। आपके मन में एक सवाल और आ रहा होगा कि सर ये सारी किताबें आखिरकार मिलेंगी कहाँ? सबसे पहले तो ये बता दो आप, अगर इसके बारे में आपको और जानकारी चाहिए तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक्स गिवन होंगे। And at the same time अगर आपको वेबसाइट पर जाना होगा इसके लिए P W only S dot com पर जाना। यहाँ पर देखो फ्री रिसोर्सेस लिखा है, इस पर क्लिक करोगे तो ऐसे ही कुछ फोल्डर्स के अंदर में आ जाएगा, या फिर आप स्क्रॉल डाउन करना, फ्री रिसोर्सेस का ये भी एक पूरा टैब है। जैसे आपकी उड़ान, प्रहार, ये सारी किताबें मिलती है, वैसे ही इन्हीं ब्लॉग्स में आपको वो भी मिल जाएगा। अगर यहाँ नहीं मिलता है तो आप फ्री रिसोर्सेज के टैब पर जाना, फ्री रिसोर्सेज पर टैब पर जैसे ही करोगे तो आपके सारी बुक्स की जैसे ये फोल्डर्स बने हुए हैं ना, वैसे ही समझ लो यहाँ पर सबसे ऊपर ऊपर आपको ये दिख रहा होगा। अभी यहाँ पर तुरंत अटैच नहीं है, लेकिन जैसे ही आप ये वीडियो देख रहे होगे उस टाइम पर डेफिनेटली आपको मिलेगा कि यहाँ पर आपका एक Marks Booster Series के नाम से भी आ जाएगा, तो आप उसको भी जरूर से डाउनलोड कर लेना। तो फिर आशा करता हूँ कि आप सभी को ये Marks Booster Series बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा, आपके Prelims में बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा। ऐसे ही अब नेक्स्ट कौन सी वीडियो के साथ हम मिलेंगे वो आप लोग डिसाइड करेंगे, नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर से बताएं। Thank you very much for listening it very patiently friends, have a nice day.